मैं राजेश कन्हर हूँ और ये मेरी कहानी है ये कुछ महीने पहले हुआ था मैं कॉलिज से निकल कर नौकरी ढून रहा था उस समय मैं अपने माता-पिता के साथ एक बड़े शहर में रहता था मेरे माता-पिता किसी अपने दोस्त से मिलने के लिए बाहर जाने को मजबूर हो गए जिससे मुझे घर पर अकेले छोड़ दिया मैं थोड़ा डरा हुआ महसूस कर रहा था क्योंकि पिछली रात मैंने सबसे डरावनी हॉरर मूवी देखी थी मेरे घर में दो मंजिले हैं मेरा कमरा और बातरूम उपर हैं वो जल्दी निकल गए और मैं नहाने के लिए तयार हो गया मुझे नहाने के दौरान जबरदस्त म्यूजिक बजाने की एक अजीब आदत है लेकिन इस बार मेरे फोन की बैटरी कम थी इसलिए मैंने उसे चार्ज किया और यूट्यूब को चालू किया ताकि टीवी पर म्यूजिक बज सके बातरूम में जाने से पहले मैंने बाहर के लाइट को चालू किया कुछ मिनट बाद मैं जब नहां रहा था अचानक बातरूम का लाइट बंद हो गया मैंने इसे नजर अंदाज किया सोचते हुए कि यह बिजली की चले जाने से बंद हो गया होगा लेकिन फिर मेरा दिमाग यह सोचने लगा कि अगर बिजली चला गया है तो फिर टीवी में गाने कैसे बज रही है मैंने संभावित कारणों के बारे में सोचा कि लाइट क्यों बंद हो सकती है बल्ब की समस्या को छोड़ कर कोई और समस्या हो सकती है क्योंकि बल्ब हाल ही में बदला गया था लेकिन इसका मतलब ये भी तो हो सकता है कोई उसे बाहर से बंद कर दिया हो मैंने डर कर तौलिया कमर में बांधा और बाहर निकल कर देखने वाला था पर अचानक मैंने स्विच ओन करने की आवाज सुनी और बातरूम की लाइट वापस आ गई इस समय तक मैं डर से कांप रहा था मैंने दर्वाजे से बाहर देखा और चिलाया मा, पापा, क्या आप वापस आ गए है लेकिन कोई जवाब नहीं आया फिर मैंने सुना कि किचिन में प्लेट्स तूटने की आवाज आ रही है मैं अपने आपको याद दिलाया कि मैं अब बड़ा हो गया हूँ साहस करते हुए मैं आगे चला देखने के लिए कि क्या हो रहा है मैंने टीवी पर म्यूजिक को चलने दिया ताकि मुझे हिम्मत मिल सके फिर मैं सीड़ी के उपर पहुँचा मैंने धीरे-धीरे नीचे की और जहांका वहां मैंने कुछ प्लेट और बर्तन देखे लेकिन मुझे कोई नहीं दिखाई दिया मेरा मन बताने लगा कि यह एक संयोग हो सकता है मैंने एक मिनट या इससे भी ज्यादा तक देखा पर किसी को भी नहीं देखा मैंने बाकी सीड़ी नीचे उतरते हुए उस फ्लोर को चेक किया और ये भी कन्फर्म किया कि घर का पिछला दर्वाजा लॉक है मैं आराम करने के लिए जब सोच ही रहा था कि अचानक म्यूजिक बंद हो गया और सीड़ीयों से भारी कदम आने लगे जैसे कोई उन पर चल रहा हो मैं सिर्फ वहां खड़ा नहीं रह सकता था और देखने का इंतजार नहीं कर सकता था मैं तॉलिये के साथ बाहर भागा मेरा फोन अंदर ही रह गया था लगभग एक घंटे बाद मेरे माता पिता लोटे और मैंने उन्हें बताया कि क्या हुआ था लेकिन बेशक वो सोचने लगे कि मैं मजाग कर रहा हूँ जब हम घर में वापस गए तो मैं अलर्ट हो गया कि कहीं से भी हमला हो सकता है लेकिन कुछ नहीं हुआ तभी मेरी मा ने मुझे लापरवा होने के लिए डाटा उन्होंने कहा कि मैंने घर के पिछले दर्वाजे को खुला ही रख दिया था आज भी मैं सोचता हूँ कि अगर मैं सीडियों पर चल रहे व्यक्ति का इंतजार करता तो क्या होता मैं चाहता नहीं कि मुझे जवाब मिले